दोस्तो अगर आप यूज करते हो शम्शंग गलेक्षी यह 14 का फोन तो इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने वार्ट्सप पर फिंगर फिंट लॉग कैसे लगाएंगे आप अपने वार्ट्सप को वार्ट्सप के द्वारा ही लॉग कर सकते हो जिससे आ एक उप्सन मिलेगा अकाउंट नाम से आपको अकाउंट के उप्सन पर किलिक करना है जिससी आप लोग अकाउंट के उप्सन पर किलिक कर देते हो कुछ ऐसा इंटरफिस देखने को मिल जाएगा अब जोस्तो यह एक उप्सन आपको यहां पर मिलेगा प्रैवेसी नाम से आपको इस पर click करना है, privacy के option पर click करने गए दोस्तों, कुछ Azure interface मिलता है, सबसे नीचे आएंगे, last में, fingerprint lock का option आपको मिलता है, fingerprint lock के option पर click करना है, click करने गए दोस्तों, यहाँ पर unlock with fingerprint का option देखने को मिल जाता है, इसको आपको on करना है जिससे आप लोग इसको on करेंगे इसके बाद कुछ important setting करने होगी on करने के बाद आपको confirm करने के लिए अपना fingerprint confirm करना है जो fingerprint लगाए है उसको confirm कर दीजिए इसके बाद यहां पर after one minute रहेगा तो आपको इसको यहां पर immediately कर देना है immediately जरूर कर देंगे ताकि एक बार हाटसप को open करें और cut कर दें दुबारा open करेंगे तो ओ lock रहे notification lock इसके यानि notification so होना है या नहीं so करना है तो यहां पर आप लोग अपनी साब से बंद और चालू कर सकते हो finally हाटसप देख सकते हैं आप लोग fingerprint lock लग चुका है